ऐसा होगा 20 रुपए का नया नोट जाने खास बातें भारतिये रिजर्व बैंक रिजर्व बैंक कविंद्य ने हाल ही में बड़ी घोशनर की है नोट बंदी के बाद से 500 और एक हजार के पुराने नोटों को बाजार से हटा कर नय नोट डारी किये गए पच्चास एक सो कॉमा पांच सो और दो हजार के नोट के बाद अब 20 रुपए का नया नोट मार्केट में आने को तैयार है इन नोटों के संबंद में RBI की ओर से एक बयान जारी किया गया जिसमें कहा कि 20 रुपए का यह नया नोट हरे पीले कलर का होगा इसके पीछे साइड, रिवर्स, पर देश की सांस्कृतिक विरासत को जहलके रूप में एलोरा की गुफाओ का चित्रन होगा वहीं महात्मा गांधी की नई सीरीज के इन नोटों में RBI गवर्नर शक्तिकांत दास के हस्ताक्षर रहेंगे रिजर्व बेंक की और से जारी बयान में बताया गया है कि 20 रुपे का नया नोट थोड़ा हरा पीले रंग का होगा नोट के पीछे देश की सांस्कृतिक विरासत को दर्शाना वाली एलोरा की गुफाओ का चित्र है 20 रुपे के पहले से चलन में मौझूद सभी नोट लीगल टेंडर बने रहेंगे नया नोट का आकार 63 mmx1 और 29 mm होगा पुराने नोटों को बाजार से नहीं हटाया जाएगा 20 रुपे के नया नोट नोटों पर सी थ्रू रजिस्टर में 20 लिखा होगा इन पर देवा नागीरी लेपी में 20 लिखा होगा नोट के बीच में महात्मा गांधी की फोटो के साथ ही दाहिनी तरफ अशोक स्तंभ होगा माइक्रो लेटर्स में RBI, भारत, इंद्य और 20 के साथ ही सुरक्षा धागे पर भारत और RBI लिखा होगा इन पर गवर्नर शक्तिकांत दास के हस्ताक्षर होंगे 20 रुपे के नए नोट के पीछे लेपी साइड में नोट प्रिंटिंग का साल लिखा है स्वच भारत का लोगो और स्लोगन के साथ ही भाषन पटी भी लगी हुई है इसमें एलोरा की गुफा का चित्र भी अंकेत है